दोस्तों DiGi IndiA में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आपके लिए एक और नई वैकेंसी लेके आया हूं और ये वैकेंसी है Indian Coast Guard की तरफ से। साथ ही मैं आपको बता दूं ये परमानेंट वैकेंसी है Indian Coast Guard में, ये टेम्परेरी जॉब नहीं है अग्निवीर की तरह। और Indian Coast Guard भी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर ही आता है और इसमें जो आपको सैलरी मिलेगी वो इंडियन नेवी में जो परमानेंट जॉब वालों को मिलती है उतनी ही मिलेगी। तो आपके पास में बहुत ही सुनहरा अवसर है परमानेंट जॉब पाने का Indian Coast Guard में, जो कि आपको अब कम ही मिल रहा होगा इस साल, क्योंकि अग्निपथ स्कीम आने के बाद में इंडियन नेवी, आर्मी और एयरफोर्स में परमानेंट जॉब निकलना बंद हो गया है और टेम्प्रेरी अग्निवीर की वैकेंसी लगातार निकल रही है। तो ये मौका आपके पास में बहुत ही अच्छा है Indian Coast Guard में परमानेंट जॉब पाने का, जिसमें सैलरी भी आपको जितनी सैलरी परमानेंट जॉब वालों को मिलती है इंडियन नेवी में उतनी मिलने वाली है। तो बहुत ही अच्छा अवसर है। और इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो भी बहुत ही बेसिक सी है, मात्र टेंथ और ट्वेल्थ पास अगर आप हो तो इसमें एलिजिबल होंगे। आपके लिए यहाँ पे वैकेंसी अवेलेबल है, वो भी परमानेंट। तो इस वीडियो में मैं आपको इस वैकेंसी की पूरी जानकारी दूंगा कि कौन कौन सी पोस्ट के लिए ये वैकेंसी जारी की गई है, साथ ही ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू होंगे, Last Date क्या रखी गई है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, एज लिमिट क्या रखी गई है, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या है और इसके अलावा आवेदन आपको कैसे करना है, सैलरी क्या मिलने वाली है। तो इन सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो बने रहिए हमारे साथ। अब आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं कौन कौन सी पोस्ट है। तो यहाँ पे तीन पोस्ट है, Navik general duty, Navik domestic branch और Yantrik. तो इन तीन पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी की गई है, परमानेंट वैकेंसी। और ऑनलाइन आवेदन की बात की जाए तो 18 सितंबर से ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं और Last Date है 22 सितंबर। तो 22 सितंबर को शाम को साढ़े पाँच बजे से पहले पहले आपको आवेदन करना होगा इसमें, और Last Date का इंतजार मत करना, पहले पहले आवेदन कर देना, जैसा कि हर वैकेंसी के लिए मैं आपको बताता हूँ। और साथ ही यहाँ पे सिर्फ चौदह दिन का समय आपके पास में है, बहुत ही कम समय यहाँ पे रखा गया है, तो जल्दी से जल्दी आवेदन कर दीजिए जिससे कि आपको इस सुनहरे अवसर का लाभ मिल सके। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बात करेंगे यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में सबसे पहले Navik General Duty की अगर बात की जाए तो टेन प्लस टू पास आप होने चाहिए, मैथ और फिजिक्स सब्जेक्ट्स हैं, बस इतनी यहाँ पे एलिजिबिलिटी कंडीशन है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। अगर आप ट्वेल्थ पास हो, मैथ और फिजिक्स हैं, तो आप इसमें एलिजिबल होंगे। अब बात करेंगे Navik Domestic Branch की। तो डोमेस्टिक ब्रांच के लिए मात्र टेंथ पास मांगा गया है, अगर आप टेंथ पास हो तो इसमें एलिजिबल होंगे Navik Domestic Branch के लिए। और थर्ड पोस्ट Yantrik की अगर बात की जाए तो आप टेंथ पास होने चाहिए और साथ ही आपके पास में डिप्लोमा होना चाहिए इंजीनियरिंग में, जिसमें ब्रांच यहाँ पे बहुत सारी है, electrical, mechanical, electronics, telecommunication, radio, power, ये सारी है, ठीक है। तो आपके पास में अगर इंजीनियरिंग में डिप्लोमा है तो आप इसमें एलिजिबल होंगे। साथ ही अगर आपने टेंथ और ट्वेल्थ पास किया है और साथ में इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया है और ट्वेल्थ के बाद में अगर आपने दो साल का ही डिप्लोमा किया है तो भी आप इसमें एलिजिबल होंगे सेम ब्रांचेज में, ठीक है। तो ये है यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन Yantrik के लिए। तो ये बात हो गई एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। अब आगे बढ़ते हैं।
आगे यहाँ पे ये ब्रांच दी हुई है, कौन कौन सी ब्रांच की सब ब्रांच भी एलिजिबल होगी। तो इलेक्ट्रिकल के लिए ये सारी ब्रांचेज है, मैकेनिकल में ये भी एलिजिबल होंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन में ये भी एलिजिबल होंगे। तो अच्छी खासी लिस्ट है यहाँ पे। अब बात करेंगे एज की, तो एज आपकी होनी चाहिए 18 से 22 साल के बीच में, तभी आप इसमें एलिजिबल होंगे। और डेट ऑफ बर्थ की अगर बात की जाए तो 1 मई 2001 से 30 अप्रैल 2005 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। साथ ही यहाँ पे 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा एस सी एस टी को और ओ बी सी को 3 साल का। अब वैकेंसीज़ की अगर बात की जाए कि कितनी वैकेंसीज अवेलेबल है, तो Navik General Duty के लिए 225 वैकेंसीज है, Navik Domestic Branch के लिए 40 है, Yantrik Mechanical के लिए 16 है, Yantrik Electrical के लिए 10 है और Yantrik Electronics के लिए 9 है। इस प्रकार से अच्छी खासी मात्रा में यहाँ पे वैकेंसीज अवेलेबल है, जिसका फ़ायदा आप उठा सकते हो। 300 से भी ज़्यादा वैकेंसीज यहाँ पे अवेलेबल है, जो कि परमानेंट जॉब है Indian Coast Guard में। ऐसे मौके आपको अब कम ही मिलेंगे, तो इस वैकेंसी को बिल्कुल भी मत गंवाना आवेदन करने से। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की, जो कि अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हो। तो सिलेक्शन प्रोसेस को चार अलग अलग स्टेप में डिवाइड किया गया है। तो सबसे पहली जो स्टेज है उसमें आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा। पहले स्टेज में रिटन एग्जामिनेशन रखा गया है और रिटन एग्जाम से पहले आपका आइडेंटिटी चेक भी होगा, वो तो होना ही है। जो डिटेल्स आपने भरी है वो मैच की जाएगी। और उसके बाद में यहाँ पे आपका रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम में यहाँ पे Navik Domestic Branch के लिए एक सेक्शन है रिटन टेस्ट का, जबकि इसके अलावा जितने भी पोस्ट हैं उनके लिए दो दो सेक्शन रखे गए हैं। पासिंग मार्क्स की अगर बात की जाए तो Navik Domestic Branch के लिए तीस है जनरल ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी कैटेगरी के लिए, और सत्ताईस है S C S T category के लिए। ये पासिंग मार्क्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और दो दो सेक्शन वाले जितने भी पोस्ट है उनके लिए यहाँ पे पचास है passing marks general E W S O B C categories के लिए, और S C S T categories के लिए यहाँ पे चवालीस मार्क्स पासिंग मार्क्स रखे गए हैं, ठीक है। और दोनों में ही दोनों ही सेक्शन में यहाँ पे पास होना कंपलसरी रखा गया है अलग अलग से। अब बात करेंगे यहाँ पे जो रिटन एग्जाम है उसका पैटर्न क्या रहने वाला है। तो Domestic Branch Navik के लिए जो सेक्शन वन है वो साठ मार्क्स का होगा, पैंतालीस मिनट का समय मिलेगा और साठ ही क्वेश्चंस होंगे। और जो क्वेश्चन होंगे वो होंगे मैथ, साइंस, इंग्लिश, रीजनिंग और जीके के। यहाँ पे डिवाइडेशन दिया हुआ है, कितने कितने क्वेश्चंस होंगे वो यहाँ पे देख लीजिए। और जो लेवल रहेगा वो टेंथ का रहेगा, टेंथ सिलेबस से क्वेश्चन आएंगे। सेक्शन सेकंड की अगर बात की जाए, ये सेक्शन वन तो सभी ब्रांच के लिए है, ये सेम रहेगा, कॉमन रहेगा। जबकि बाकी की जितनी भी पोस्ट है Navik Domestic Branch को छोड़ के उनके लिए ये वाले सेक्शंस है, उनमें यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो पैटर्न है उसमें पचास मार्क्स का आपका क्वेश्चन पेपर होगा, तीस मिनट का समय मिलेगा और पचास क्वेश्चन ही होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैथ और फिजिक्स ये है यहाँ पे पोस्ट वाइज, जिस स्ट्रीम में आपने फॉर्म फिल किया है उसका ही यहाँ पे आपका टेस्ट होगा सेक्शन टू का। और इसमें भी यहाँ पे जो लेवल रहेगा वो ट्वेल्थ का लेवल रहेगा, Navik general duties के लिए, और बाकी का है उनका डिप्लोमा इंजीनियरिंग का लेवल रहेगा Yantrik के लिए, ठीक है। तो ये है यहाँ पे एग्ज़ाम का पैटर्न। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बात करेंगे स्टेज टू की। तो स्टेज टू में आपका होगा फिजिकल फिटनेस टेस्ट, जिसमें 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, समय मिलेगा सात मिनट का, ठीक है, सात मिनट का समय मिलेगा, बीस स्क्वाट्स और टेन पुशअप्स। तो ये है यहाँ पे बहुत ही बेसिक सा फिजिकल फिटनेस टेस्ट, और इसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अब बात करेंगे यहाँ पे स्टेज थर्ड की। तो स्टेज थर्ड में यहाँ पे आपका फाइनल मेडिकल होगा at I N S Chilka, final medical आपका करवाया जाएगा और उसके बाद में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का सबमिशन भी हो जाएगा। और फोर्थ स्टेज में आपकी मेरिट लिस्ट जारी होगी, ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट, उसमें आपका नाम आने के बाद में आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा और उसके बाद में आपकी ज्वाइनिंग होगी। अब आवेदन करने के लिए यहाँ पे डिटेल्स दी हुई है। आवेदन करने के लिए डेट मैंने आपको बता दी थी, आठ सितंबर से बाईस सितंबर। और ये Official Website है Indian Coast Guard की, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। तो ये है यहाँ पे आवेदन करने का तरीका, इसी वेबसाइट पे जाना है और ऑनलाइन आवेदन करना है। तो ये हो गया। और यहाँ पे और भी बहुत सारी चीज़ें दी हुई है, डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से आपको चाहिए होंगे वो यहाँ पे लिस्ट दी हुई है, यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो, जिसमें यहाँ पे कैटेगरी सर्टिफिकेट, टेंथ की मार्कशीट, सर्टिफिकेट, एडिशनल मार्कशीट, टेंथ की जो भी आपके लिए एप्लीकेबल है वो सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे दिए हुए हैं। ये ये डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी रखने होंगे। और आगे यहाँ पे देख सकते हो ब्रांच वाइज और पोस्ट वाइज यहाँ पे देख लीजिए और क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे, वो सारे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। और साथ ही एग्जामिनेशन फ़ीस की अगर बात की जाए तो ढाई सौ रुपये एग्जामिनेशन फ़ीस रखी गई है, जबकि S C S T candidates के लिए कोई भी एग्जामिनेशन फ़ीस यहाँ पे नहीं लगेगी। तो एग्जामिनेशन फ़ीस भी हमने यहाँ पे कवर कर दी है। अब कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं। तो जो स्टेज वन रिटर्न एग्जाम होगा वो होगा मिड या फिर एंड नवंबर में। स्टेज टू यानी कि जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा वो होगा जनवरी 2023 में, मिड या फिर एंड में। और थर्ड स्टेज यानी कि मेडिकल आपका एग्ज़ाम है वो होगा अप्रैल में या फिर मई में 2023 में। तो ये है, और आपकी ज्वाइनिंग उसके बाद में होगी, यहाँ पे थोड़ा डिले है, ठीक है। तो ये यहाँ पे पूरा प्रोसेस है, ये है एक्सपेक्टेड डेट्स जो कि यहाँ पे यही रहने वाली है, कोई भी इसमें चेंज नहीं होने वाला है, क्योंकि ट्रेनिंग स्टार्ट होने की फिक्स डेट होती है, उसी डेट से ट्रेनिंग स्टार्ट होनी है, तो डिले देखने को आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो ये था पूरा Official notification और ये थी पूरी इन्फॉर्मेशन इस वैकेंसी से रिगार्डिंग, जो कि बहुत ही सुनहरा अवसर आपके पास में है परमानेंट जॉब पाने का। और यहाँ पे एक बार फिर से ये वैकेंसीज देख लीजिए, बहुत ही अच्छा अवसर आपके पास में है परमानेंट जॉब पाने का Indian Coast Guard में। ऐसा मौका आपको अब कम ही मिलेगा, तो मौके को मत गंवाना और इसमें आवेदन जरूर करना। साथ ही इस वैकेंसी रिगार्डिंग आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए या कोई भी डाउट आपका है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और साथ ही हमारे चैनल DiGi InDIA पे बने रहना, जिससे कि आपको इसी प्रकार की और भी फ्यूचर में आने वाली वैकेंसीज की जानकारी लगातार मिलती रहे, क्योंकि हमारे चैनल DiGi InDIA पे आपको रोजगार समाचार लगातार मिलते रहते हैं। Thank you friends, thanks for watching this video.